आपका पुनः स्वागत है आपके YouTube चैनल पे और आज हम लोग करने वाले हैं कक्षा आठवीं का जो प्रोजेक्ट कार्य आपको दिया जाएगा वह हम संपूर्ण प्रोजेक्ट कार्य को देखेंगे और उन प्रोजेक्ट कार्य को आप कैसे लिख सकते हैं यहाँ पर आप जानेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो। उसके पहले प्रिय बच्चों, अगर आप चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपको जब भी हम डालें तो आपको पूर्णतः मिल जाए, क्योंकि आपके आगामी वार्षिक परीक्षा है जिसमें हम आपको पूरे मोस्ट इंपॉर्टेंट पेपर बताएंगे और ऑब्जेक्टिव बताएंगे, जिससे कि आपको पूरे में से पूरे अंक वार्षिक पेपर में मिले। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर देखिए, आपके सामने दिख रहा होगा आपको प्रोजेक्ट नंबर वन। सबसे पहले ये इंग्लिश का प्रोजेक्ट नंबर वन है, जिसमें सबसे पहले आपको किस प्रकार से लिखना है यहाँ पर सबसे पहले समझाया गया है। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव के रूप में लिखा हुआ है आप लोगों को, ठीक है, मतलब कान्हा किसली में पाए जाने वाले प्राणियों व पक्षियों की सूची बनाना है। यहाँ पर लिखा है make a list animal and bird found in Kanha Kisli, ठीक है। फिर इस प्रकार से आपको ये पहला प्रोजेक्ट कार्य दिया गया है। इस प्रोजेक्ट कार्य को आप देखें तो प्रेजेंटेशन आपका क्या रहेगा, मतलब आप कैसे उसको प्रस्तुत करेंगे वह सबसे पहले रहना चाहिए। फिर जब आप कान्हा किसली गए हों और वहाँ घूमे हों तो आपको कौन-कौन से एनिमल वहाँ पर दिखे हैं, उन एनिमलों को यहाँ पर लिस्ट ऑफ एनिमल फाउंड में लिखना है आप लोगों को। फिर यहाँ पर अगर आप गए तो पक्षियाँ भी दिखे होंगे, पक्षी भी, तो वहाँ पर लिखना है आपको लिस्ट ऑफ बर्ड फाउंड। इस प्रकार से आपको फर्स्ट वाले में आपको जो है एनिमल के बारे में लिखना है और एनिमल के बारे में लिखते हुए उनके नामांकित चित्र भी इस प्रकार से बनाना है, ठीक है बच्चों। अभी नीचे की तरफ आप देखेंगे हमने वहाँ पर पूर्णतः आप लोगों के लिए क्या किया है, स्टेप बाय स्टेप प्रोजेक्ट को करते हुए गया है। यहाँ पर ये तो अभी भी लिखा हुआ है, इसके नीचे हमने हैंड राइटिंग नोट से आपके लिए प्रोजेक्ट तैयार किया हुआ है। प्रोजेक्ट नंबर एक अब भी हमने समझा। इस प्रकार से आप प्रोजेक्ट नंबर एक में देखिए, एनिमल, कोई भी दो एनिमल के बारे में लिखना है आपको, पूरे एनिमल के बारे में नहीं लिखना है, और बर्ड के बारे में भी कोई भी दो बर्ड के बारे में लिखना है। जैसे यहाँ पर हम लिखा हुआ है रॉयल बंगाल टाइगर, यहाँ पर बंगाल के टाइगर के बारे में लिखा हुआ है। फिर यहाँ पर बारहसिंगा आपको दिख रहा होगा, इस प्रकार से ये बारहसिंगा के बारे में भी जानकारी दिख रही होगी। फिर और उसी के साथ आगे बढ़े तो अब यहाँ पर दो पक्षी, एक तो है, अ, कंठफोड़वा, उसी के नीचे आप चलेंगे तो किंगफिशर आपको दिख रहा होगा, ठीक है, इसका इंग्लिश नाम भी किंगफिशर ही होता है। इस प्रकार से आप इस प्रोजेक्ट कार्य को करेंगे। उसके बाद सेकंड नंबर का प्रोजेक्ट कार्य आता है, तो सेकंड नंबर का प्रोजेक्ट कार्य यहाँ पर देखिए हमने आप लोगों के लिए इस रूप में बना दिया है, थोड़े बड़े आपको दिखे। जैसे ही आपको यहाँ पर आप प्रोजेक्ट नंबर दो करेंगे आप लोग, तो यहाँ पर देखिए clever monkey and the crocodile, ठीक है, मतलब चतुर बंदर और मगरमच्छ की कहानी आपने सुना ही होगा। तो यहाँ पर उसके से रिलेटेड एक आपको और प्रोजेक्ट कार्य दिया गया है। हम नीचे की तरफ आपको लेके चल रहे हैं, क्यों जल्दी जल्दी, क्योंकि नीचे की तरफ हमने हैंड राइटिंग नोट्स में लिख के आप लोगों के लिए रखा है।
फिर ये प्रोजेक्ट नंबर थ्री है। प्रोजेक्ट नंबर तीन में कल्पना द स्टार यानी कि कल्पना एक सितारा, उसके बारे में है यहाँ पर। आप इसको पूरा प्रोजेक्ट कार्य थर्ड को भी कर लेंगे। उसके बाद जैसे ही आप नीचे की तरफ चलेंगे प्रोजेक्ट नाम नंबर थ्री करने के बाद, तो आपको प्रोजेक्ट नंबर क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर प्रोजेक्ट नंबर फोर आपके सामने है, ठीक है। यहाँ पर फिर से बाढ़ आने पे मतलब कि सदस्यों की चर्चा कर जानकारी प्राप्त करें, क्या-क्या होता है बाढ़ आने पर, उस प्रकार की जानकारी आपको प्राप्त करना है और यहाँ पर लिखना है, ठीक है। आपको यह लाइन भी याद रखना है, flood is a natural disaster, मतलब कि बाढ़ एक प्राकृतिक आपदा है। आगे की तरफ बढ़े तो यहाँ पर प्रोजेक्ट नंबर फाइव है, सॉरी बच्चों, प्रोजेक्ट नंबर फाइव है जिसमें आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पर ये प्रोजेक्ट नंबर टू ही फिर से आ गया है। थोड़े आगे की तरफ चलें, प्रोजेक्ट नंबर फाइव ये आ गया। अपनी हैंड राइटिंग नोट्स यहाँ पर अब आप लोग देख सकते हैं। हैंड राइटिंग नोट्स में हमने आप लोगों के लिए दो प्रोजेक्ट कार्य किया है, क्योंकि आपको स्कूल में बोला जाएगा कि ओनली दो ही प्रोजेक्ट कार्य करो, इसलिए हमने क्या किया है, आप लोगों के लिए दो ही प्रोजेक्ट कार्य लिखा है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले प्रोजेक्ट नंबर एक है जहाँ पर ऑब्जेक्टिव है, आपको क्या करना है, make a list of animal and bird found in Kanha Kisli, draw picture of any two animals and birds, write five sentence each about them. मतलब कि आपको कान्हा किसली में पाए जाने वाले पशु और पक्षियों को देखना है या ढूंढना है, उनकी पिक्चर बनाना है और उनके किन्हीं दो पशुओं और पक्षियों के बारे में पांच पांच वाक्य आपको लिखना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देखिए, इस प्रकार से आप लोगों को लिखना है बच्चों। जहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है कमेंट कर लीजिएगा, क्यों कमेंट करोगे तभी तो आपको उत्तर मिलेगा ना उसका। और रही बात आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ टेलीग्राम में मिलती है। कुछ बच्चों ने ज्वाइन कर लिया, कुछ ने नहीं किया है। अगर आप भी ज्वाइन कर लेंगे तो इसकी पीडीएफ आपको भी मिल जाएगी। आप भी ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम चैनल, पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियो चाहिए और कक्षा आठवीं में आपको पूरे में से पूरे अंक लेना है तो इसी चैनल के द्वारा आपको मिलेंगे। इसके लिए पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आगे की तरफ देखिए, देखिए हमने बहुत अच्छे से यहाँ पर दो पशुओं के बारे में लिखा है। दो पशुओं के बाद हमने यहाँ पर दो पक्षियों के बारे में लिखी, उनका नामांकित चित्र भी बनाया है, मतलब कि सचित्र उनको समझाया है। उसके बाद हमारा प्रोजेक्ट नंबर टू आ गया है, जिसमें हमने मंकी और मगरमच्छ मतलब कि दोनों की कहानी जो है उसको यहाँ पर हमने समझा। इस प्रकार से हमारा प्रोजेक्ट नंबर सेकंड भी खत्म होता है। तो बच्चों इस प्रकार से आप लोग भी इस प्रोजेक्ट कार्य को अच्छे से कर लीजिएगा। अगर आपके कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। ठीक है बच्चों, अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.